दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार द्वारा ऑनलाइन जमीन रसीद को लेकर एक नया अपडेट जारी किया गया है। अब सरकार द्वारा क्या नया अपडेट जारी किया गया इसके बारे में आगे इस वीडियो में आपको पूरे विस्तार से बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल raj helps पे आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो आगे इससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। सरकार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग द्वारा ऑनलाइन जमीन रसीद को लेकर जो नई अपडेट जारी की गई है उसके बारे में आप पूरे विस्तार पूर्वक समझिए। यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया कि जमीन की ऑनलाइन भू लगान रसीद ही वैध, जमीन की ऑनलाइन वाली जो भू लगान रसीद है वही वैध है, उनकी ही मान्यता है। यहाँ पे दूसरी के साफ साफ बताया गया कि राज्य में जमीन की नई ऑनलाइन भू लगान मालगुजारी रसीद ही वैध है। ऑफलाइन भू लगान रसीद पर रोक है, ऑफलाइन वाली जो रसीद थे उन पे रोक लगा दी गई है। ऑनलाइन रसीद का भुगतान, ये जो वेबसाइट का लिंक दिया गया है इस वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन रसीद कटवा सकते हैं या फिर अपना रसीद ऑनलाइन के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि कोई कर्मचारी या पदाधिकारी किसी भी तरीके से ऑफलाइन भू लगान रसीद जारी करते पकड़े जाएंगे तो उन पर अनुशासनिक कार्रवाई होगी। यदि कोई भी कर्मचारी या पदाधिकारी ऑफलाइन माध्यम से रसीद जारी करते पकड़े जाते हैं तो उन पे जो भी कार्रवाई हो सकते है वो कार्रवाई सरकार द्वारा किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया कि यह निर्देश राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जारी किया है। यह जो निर्देश है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जारी किया है। साथ ही विभाग ने सभी जिले अधिकारियों से कहा है कि वे अपने अपने जिलों के अंचलों में स्वयं या सक्षम पदाधिकारी द्वारा निरीक्षण करवाकर पुराने भू लगान रसीद की इकट्ठा करवाएं। साथ ही इसे जिला मुख्यालय में सुरक्षित रखवाकर विभाग को उसकी सूची बनवाएं। तो यहाँ पे दोस्तों के साफ साफ बताया जा रहा है कि विभाग द्वारा जिला अधिकारियों को कहा गया है कि अपने जिले के अंचलों में स्वयं या सक्षम पदाधिकारी द्वारा, स्वयं यानी खुद या सक्षम पदाधिकारी द्वारा निरीक्षण कराकर पुराने भू लगान रसीद की इकट्ठा करवाएं, यानी कि एक जगह इकट्ठा करवाएं और साथ ही इसे जिला मुख्यालय में सुरक्षित रखवाकर विभाग को उसकी सूची बनवाएं। उसके बाद दोस्तों के यहाँ पे और भी जानकारी दिया गया। यहाँ पे देखिए बताया गया कि सूत्रों के अनुसार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को सूचना मिली थी कि कुछ अंचलों में अब भी पिछली वित्तीय वर्षों का ऑफलाइन भू लगान रसीद जारी किया जा रहा है। तो सूत्रों से पता लगा था राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग द्वारा कि अभी भी कुछ अंचलों में ऑफलाइन वाले ही लगान रसीद जारी किया जा रहा है। खासकर न्यायालय में लंबित मुकदमे वाले जमीन इसमें शामिल है। विभाग की तरफ से कहा गया है कि ऐसी जमीनों का ऑफलाइन भू लगान रसीद जारी किया जाना नियत संगत नहीं है, इससे जमीन विवाद की समस्या पैदा हो रही है। ऐसी हालत में ऑफलाइन भू लगान रसीद पर तत्काल प्रभाव से रोक लगाने का निर्देश विभाग ने सभी जिला अधिकारियों को जारी कर दिया गया। यानी कि मूल रूप से समझ लीजिए कि ऑफलाइन वाली रसीद की वैधता ही समाप्त कर दिया गया। उसके बाद यहाँ देखिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और दिया गया, वो भी जानना आपको अति आवश्यक है। यहाँ देखिए बताया गया कि 5 अक्टूबर 2018 से ही ऑनलाइन भुगतान का निर्देश, यानी कि 2018 से ही जो सो ऑनलाइन रसीद काटने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। यहाँ पे दोस्तों के हिसाब से बताया गया विभागीय सूत्रों का कहना है कि ऑनलाइन माध्यम से भू लगान का भुगतान करने का निर्देश विभाग की तरफ से 5 अक्टूबर 2018 को ही जारी कर दिया जा चुका है। इसके साथ ही 2022 से ही ऑफलाइन भू लगान रसीद भी सरकारी प्रेस में छपनी बंद हो गई, यानी जो ऑफलाइन वाली रसीद थी वो छपनी 2022 से ही बंद हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों बताया गया कि आम लोगों की सुविधा और जमीन विवाद पर रोक लगाने के लिए ऑफलाइन रसीद बंद की गई है। ऑनलाइन रसीद की भुगतान की प्रक्रिया सरल है। इससे भुगतान के लिए अब पहले की तरह अंचल कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने होंगे। इसका भुगतान कहीं से भी बैठकर किया जा सकता है। यह सभी जगह वैध है। अब यह व्यवस्था लागू होने से भू लगान की वसूली समय पर हो सकती है। तो दोस्तों जो ऑनलाइन वाली रसीद थे वो क्या होते थे कि हर जगह वैलिड नहीं थे, लेकिन अब सरकार द्वारा ऑफिशियल सूचना जारी कर दिया गया कि जो ऑफलाइन वाली जो पेन से लिखा हुआ रसीद है उनकी मान्यता समाप्त कर दी गई है और जो ऑनलाइन वाली रसीद है जो कि आप कहीं से भी घर बैठे खुद से अपनी ज़मीन की काट सकते हैं या फिर डाउनलोड कर सकते हैं, उनकी ही हर जगह मान्यता दी गई है। तो यही एक नई अपडेट था। अब नए अपडेट के तहत बिल्कुल नए तरीके से ज़मीन का रसीद ऑनलाइन काटना चाहते हैं तो कैसे काटेंगे, तो इसके लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको सिंपली गूगल ओपन करना है और गूगल पे टाइप करना है rajhelps.in। rajhelps.in लिख के जैसे सर्च करें आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। फिर भी इस वेबसाइट तक पहुंचने में कोई भी दिक्कत हो रहा हो तो आपके सहूलियत के लिए इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूं। उस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। उसके बाद आपको सर्च विकल्प पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है बिहार जमीन रसीद काटे 2024, ये लिख के आपको इस तरह से सर्च कर देना है। पहले नंबर में आपको ये आर्टिकल आ जाएगा, इस आर्टिकल को ओपन कर लेना है। अभी इस आर्टिकल में पूरे बारीकी से स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल नए तरीके से नए अपडेट के साथ पूरी जानकारी बताया गया, तो आप इन्हें पढ़ के आसानी से जान सकते हैं। अब जैसे आप पढ़ते हुए नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं quick process to online Bihar जमीन रसीद काटे 2024, और यहाँ आप देखिए स्टेप बाय स्टेप रसीद काटने की पूरी प्रक्रिया बताया गया, तो आप इन्हें पढ़ के आसानी से जानकर घर बैठे अपनी ज़मीन की रसीद काट सकते हैं। सो दोस्तों आज की सुनिए एक जानकारी था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।